Hello guys, welcome back my YouTube channel technical Gadrana. तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं, जैसा कि आपने थंबनेल में देख लिया होगा, e shram card का जो एक हज़ार रुपये सरकार द्वारा खातों में डाल दिया गया है, उसके बारे में आप कैसे घर बैठे उसे चेक कर सकते हो कि आपके e shram card में पैसे आए हैं या फिर नहीं। तो दोस्तों, सबसे पहले तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन बटन को प्रेस करें। तो दोस्तों, वीडियो करते हैं शुरू। तो दोस्तों, जैसा कि आपको पता होगा कि जो यूपी में पाँच सौ रुपये यूपी सरकार द्वारा पाँच जनवरी दो हज़ार बाईस को खातों में डाल दिए गए हैं। और दोस्तों, जो दूसरी किस्त जो उत्तर प्रदेश में जो कि एक हज़ार की जारी की जा सकती है, ऐसा माना जा रहा है, और वो दोस्तों दस मार्च दो हज़ार बाईस को जो कि जारी की जा सकती है। तो दोस्तों, आपको बताता हूँ मैं कि अगर आपको e shram card बनवाना हो तो उसके लिए कितनी उम्र होनी चाहिए आपकी, पंद्रह वर्ष से लेकर उनसठ यानी कि साठ वर्ष के बीच में होनी चाहिए। तो दोस्तों, अगर आपकी जो पंद्रह साल से साठ साल के बीच में आपकी उम्र है तो आप अपना e shram card बनवा सकते हैं और इसका लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, बात कर लेते हैं कि आप किस प्रकार से चेक कर सकते हो आपके e shram card का पैसा आपके खाते में आया है या फिर नहीं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, आप अपने बैंक में जाकर पता कर सकते हैं, अपनी पासबुक साथ ले जाइए और उसमें एंट्री करवाइए और उससे आपको पता चल जाएगा कि आपके अकाउंट में पैसा आया है या फिर नहीं। और दूसरा दोस्तों, आप घर बैठे भी चेक कर सकते हो। इसके लिए दोस्तों आपको क्या करना है, जो भी आपका बैंक के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उससे आपको जो पासबुक पर एक बैक साइड पर टोल फ्री नंबर दिया होता है, आप उससे कॉल भी कर सकते हो और उस पर बी ए एल लिखकर एस एम एस भी कर सकते हो और उससे आपके मैसेज आएगा और उसमें आपको पता चल जाएगा कि आपके अकाउंट में बैलेंस यानी कि पैसा आया है या फिर नहीं। और दोस्तों, तीसरा नंबर पर अगर आपके पास एटीएम कार्ड है तो आप एटीएम मशीन में जाकर बैलेंस शीट प्राप्त कर सकते हो, उससे भी आपको पता चल जाएगा कि आपका पैसा आया है या फिर नहीं। और दूसरा चार नंबर पर अगर आपके गांव में ई सेवा केंद्र है तो आप जहाँ वहाँ पर जाकर भी अपने जो अंगूठे का निशान देकर बैंक बैलेंस की जानकारी प्राप्त कर सकते हो। तो दोस्तों, अभी हम बात कर लेते हैं कि e shram card कौन-कौन बनवा सकता है अपना। तो दोस्तों, जहाँ पर आप देख सकते हो लिखा हुआ रिक्शा चालक, सब्जी बेचने वाला, फल बेचने वाला, मोची, नाई, ठेला लगाने वाला, सड़क पर साइकिल रिक्शा चलाने वाला या फिर ठीक करने वाला, अन्य इसी प्रकार के अपना Shram Card बना सकते हैं।
तो दोस्तों, इसकी उम्र आपको मैंने पहले बता दी थी, सोलह साल से लेकर साठ साल के बीच होनी चाहिए। तो दोस्तों, इसे बनाने के लिए आपके पास है PAN card, Aadhaar card, bank खाता और आधार कार्ड में जो मोबाइल नंबर लिंक है वो भी होना चाहिए। और दोस्तों, अगर आपके पास मोबाइल नंबर लिंक नहीं है तब भी आप अपना जो ई सेवा केंद्र में जाकर अपना अंगूठा लगाकर यानी कि फिंगरप्रिंट लगाकर भी अपना जो e shram card बनवा सकते हो। तो दोस्तों, आगे हम बात कर लेते हैं कि किस प्रकार से ये बनता है। तो दोस्तों, आप घर बैठे भी बना सकते हो। इसका लिंक मैं आपको साइट का जो डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगा। तो दोस्तों, अगर आप वहाँ पर आपको जो e shram card सीधा अपना गूगल में टाइप करना है और जो फर्स्ट में साइट आएगी उस पर क्लिक करना है और उसके बाद दोस्तों आपको वहाँ पर अपना जो आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक रहेगा उसको डालना है और उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी डालकर आपको वैलिडेशन पर क्लिक करना है और उसको क्लिक करने के बाद आपको आधार कार्ड बनने का जो आपको ऑप्शन आएगा उसके बाद फिर से एक कैप्चा डालना पड़ेगा आपको। कैप्चा डालने के बाद एक फिर से ओटीपी आएगा, उसको डालने के बाद आपको जो जो भी जानकारी मांगे वो आप फिल करते जाइए और उसके बाद सबमिट कर देना है और आपका हाथों हाथ e shram card बन जाएगा। और दोस्तों, अगर आपको कंप्यूटर का इतना ज़्यादा मतलब नॉलेज नहीं है तो आपको कुछ नहीं करना है, अपने जन सेवा केंद्र में जाना है, गांव में या फिर शहर में, आप वहाँ पर आसानी से अपना जो e shram card बनवा सकते हो। तो दोस्तों, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही बताना था मैंने आपको कि आप कैसे अपना e shram card का बैलेंस चेक कर सकते हो, यानी कि पैसा आया पर है या फिर नहीं आया है। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन पहुंचता रहे इसके लिए आपको बेल का आइकन बटन प्रेस करें। तो दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।